हाई फ्रेंड्स आज हम रिव्यू करेंगे hdmi auto extractor का डिवाइस का इस डिवाइस से हम क्या सकते हैं जो LPCM PCM RAW 5.1 चैनल एनलोग जो ऑडियो होता है उसका आउटपूट हम इदर से ले सकते हैं और यह सापूर करता है decoding dolby ac3 dts including 5.1 raw digital audio streaming आप फैमिली के साथ इसी को यूज करके पूरा dolby digital 5.1 sound के साथ मूभी देख सकते हैं और इसका resolution है 4K Ultra HD तो आज इसका review करेंगे तो सबसे पहले हम unboxing कर रहे हैं तो unboxing को देख लीजिए और इसमें क्या क्या है इसका सामने वाला जो जगा है उसमें आप देखिएगा कि HDMI का एक input है साथ में एक headphone का output है और उसके साथ एक switch है और सामने जो टू चैनल और फाइब चैनल का जो converter है उसी में में फंडा है तो आप जब भी इसको connect करके चलाएंगे सबसे पहले आपको टू चैनल में रखना है फिर जब 5.1 कोई sound वाला movie आप चला रहें वह on करने के बाद ही अब इस 5.1 जो converter है सामने वाला उसमें 2.1 से change कर दीजिए और पूरा डॉल वी output आपको मिल जाएगा और उसी को जरिये से आप कोई भी पूराना home theater से आप पूरा accurate आज रिव्यू करेंगे HDMI audio extractor का जो 5.1 डिजिटल audio decoder है आप कोई भी HDMI डिवाइस से जैसे amazon tv stick है उससे आप 5.1 डॉल्बी डिजिएल साउंड ले सकते हैं और उसका इस तरह का analog output से आप home theater पूराना home theater जो है उसमें connect करके आप उसको sound enjoy कर सकते हैं दूसरी बात है यह है इधर एक HDMI output है प्रोजेक्टर का जो HDMI import है उधर यह वाला import को लगा के आप इधर वीडियो का output ले सकते हैं और उधर से आप sound output 5.1 डॉल्बी sound लेके उसको सुन सकते हैं अभी देखिए खली connection करने के बाद यह red जो light है यह अभी जल रहे हैं इसके side में देखिए दूसरा एक LED light है वो जब on होगा तब यह काम करेगा तो सबसे पहले आपको क्या करना पड़ेगा इसको 2.1 चैनल में रखना है यह जो है यह 2.1 चैनल फिर क्या करना है दिखाता हम देखिए अभी हम क्या करेंगे यह Amazon stick के अंदर जो settings है settings में जाके display and audio इधर जाके audio option में जाएंगे इधर surround sound best available को हम select कर देंगे देने के बाद हम इधर से back में चले जाएंगे अभी देखिए अभी देखिए यह green color का जो light है वो enable हो गए है अभी इधर से हम output ले सकते हैं और आभी देखिए हम यह जो 2.1 channel उसको select रखे हैं तो पहले उदर से जब चालू करेंगे उसके बाद ही हम 5.1 output ले पाएंगे इसको 5.1 select करके वो दिखाता हूँ देखिए सबसे पहले देखिए हमारे इधर जो एप है जैसे डिजनी होट स्टार और Amazon Prime वीडियो जी 5 इसमें क्या है कुछ-कुछ वीडियो में 5.1 output है तो जिसमें 5.1 output है उसी से हम इसको decode कर सकते हैं दिखाता हूँ देख लीजिए तो इधर जाके जैसे यह वाला जो है यह 5.1 sound वाला है तो इधर जाके आपको इसको select करना है और आप उपर में देखिए 5.1 लिखा हुआ है मैं दिखाता हूँ यह वाला जागा में देखिए तो मैं play beginning कर देता हूँ करने के बाद इधर देखिए इसका जो audio है audio में जाके यह देखिए 5.1 तो इह ऐसे select रखके फिर इसको चालू कर देना है अभी यह चालू हो गया अभी करना क्या है दिखाता हूँ एक second तो ओ चालू करने के बाद इधर खाली 5.1 ऐसे कर देना है फिर आपको वाला sound सुना ही देगा झालू कर दो कर दो ओूना कर दो